कि गया जैसी धार्मिक नगरी का वो विकास नहीं हुआ जो अयोध्या का हुआ, जो बनारस का हुआ। क्या कहेंगे?
मुख्यमंत्री थोड़ा दिन और रह जाते तो इस अभिशाप को हम मिटा देते।
हम्म।
उसके लिए 700 करोड़ रुपया का प्रबंध कर दिया था।
किसको दोष देते हैं आप इसका?
हम दोष किसी का नहीं देते हैं। सवाल है कि आज के ज़माना में बच्चा रोता नहीं तो माँ दूध नहीं पिलाती है।
क्या ये जो साथ आपने अभी लिया है ये आगे तक जारी रहेगा या फिर आगे फिर आप कुछ और विचार करेंगे?
हम आश्वासन नहीं देते हैं और हम यही कहते हैं कि I will try my best to do things.
हम्म।
बिन मांगे मोती मिले या मांगे मिले ना भीख, तो ये बिना मांगे अगर मोती मिल गई तो इससे बढ़ के और क्या हो सकता।
मिलना ठीक, बिल्कुल सही कहावत है। क्या
नरेंद्र मोदी जी के, अमित शाह जी के, नड्डा साहब के हम कायल हैं। जब हम, हम एनडीए में आए हैं तो एनडीए छोड़ने का कोई माने नहीं रहता है।
देखिए, आज पूरा दिन हम गया के लोगों से मिले। गया लोकसभा में क्या समस्याएं हैं लोगों ने खुलकर बताया। गया की दिक्कतों के बारे में लोगों ने जो जिक्र किया, वो सवाल जो लोगों ने उठाए उनका जवाब सिर्फ उन लोगों के पास है जो गया लोकसभा से कैंडिडेट हैं, यानी जो चुनावी मैदान में हैं। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, जी हाँ, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जीतनराम मांझी जी। आपको पहले बहुत बहुत बधाई कि आप एनडीए की तरफ से कैंडिडेट बने हैं गया लोकसभा से। सर
चलिए, शुक्रिया आपको इसके लिए।
तो जैसा कि हमने अपने इंट्रोडक्शन में सर बताया है कि आज हमारे जितने भी सवाल हैं वो आम पब्लिक के सवाल हैं और जनता के सवाल लेकर हम आप तक जो आए उनमें सबसे पहला सवाल आपसे यही है कि चूंकि राजद या महागठबंधन का कोई भी कैंडिडेट आपके सामने होगा वो एक चर्चा अलग करेंगे, लेकिन आप एनडीए की तरफ से जो कैंडिडेट बने हैं, गया के लोगों की समस्याओं को कितना आप समझते हैं? आप चूंकि लंबे वक्त से गया से जुड़े हुए हैं, यहीं आपकी जन्मभूमि, कर्मभूमि, या यूं कहें कि आप यहीं के हैं, इसी मिट्टी के हैं। गया के लोगों ने बहुत दुख के साथ कहा कि गया जैसी धार्मिक नगरी का वो विकास नहीं हुआ जो अयोध्या का हुआ, जो बनारस का हुआ। क्या कहेंगे आप?
देखिए, गया का जहाँ तक सर्वांगीण विकास का मामला है वो हमारे दिल में बहुत सी बातें हैं। अगर गिनाना है तो सबसे पहले जो इसके लिए हमने किया है वो गया का विष्णुपद मेला बहुत प्रसिद्ध और प्राचीन मेला है।
जी।
आज तक उसको राजकीय मेला का कोई घोषणा नहीं किया था। आज जीतन मांझी उसको राजकीय मेला घोषित किया तो आज करोड़ों रुपया सालाना उस मंदिर के परिवर्जन के लिए दिया जाता है। तो ये एक का मतलब नहीं है, बिहार का मतलब नहीं है, समूचे हिंदुस्तान के लोग पितृपक्ष के लिए आते हैं।
हम्म।
वो जो मौका मिला तो हमने किया।
जी।
दूसरी बात, विष्णुपद इलाका में ही लॉ एंड ऑर्डर की बात होती थी तो आपको मालूम होना चाहिए कि कई एक थाना गया बिहार में, गया में हम बनाए, उसमें विष्णुपद थाना भी बनाया हम।
अच्छा।
और वो काम कर रहा है।
हम्म हम्म।
आज वहाँ जो छिनतई होती थी वहाँ पिलग्रिमेज के साथ, आज छिनतई नहीं के बराबर है।
हम्म। हम्म।
तीसरी बात ये कहना चाहते हैं कि गया जहाँ आज सब तरह के लोग आते जाते हैं तो जाम का प्रॉब्लम भी हुआ करता था और यहाँ ट्रैफिक रूल्स नहीं था।
हम्म।
तो जीतन मांझी ने यहाँ पर ट्रैफिक का सब डिवीज़न बना दिया और बोध गया में ट्रैफिक का थाना बना दिया।
हम्म।
ये दोनों चीज़ हो जाने से गया का ट्रैफिक में बहुत सुधार हुआ।
जी।
और उसके अलावे मन में सपना था कि जो फल्गु नदी है अंतःसलीला है।
हम्म।
बताया जाता है कि निरंजना नदी का पानी गंगा के पानी से भी ज़्यादा शुद्ध है।
हम्म। हम्म जी।
और ये पता नहीं किस कारण से अंतःसलीला हो गई, सुनते हैं कि कोई अभिशाप दिया है, जो भी हो, लेकिन हम समझते थे कि मुख्यमंत्री थोड़ा दिन और रह जाते तो इस अभिशाप को हम मिटा देते।
जी, माता सीता का श्राप। जी। हम्म। हम्म।
उसके लिए 700 करोड़ रुपया का प्रबंध कर दिया था, 100 करोड़ रुपया ईयर मार्क कर दिया था, कंसल्टेंट बहाल कर दिया था और हमारे कैबिनेट के दो दो मंत्री शीर्षस्थ पदाधिकारियों के साथ यहाँ आए थे कि बीथों में बांध बनेगा, नदी के दोनों किनारे सड़क बनेगी और पानी रहेगा बीथों से लेकर के बोध गया तक, जिसमें सैकड़ों नौकायान चल सकती है।
हम्म। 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 हम्म।
और उस नौकायान का मज़ा चाहे भारतीय तीर्थयात्री हो या आउटसाइड ऑफ कंट्री का यात्री हो, सब इंजॉय करते, जिससे करोड़ों रुपया हमारे बिहार को पर्यटन से मिलता।
हम्म। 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 बिल्कुल।
लेकिन ये मेरा स्वप्न पूरा नहीं हुआ, ये दिल में बात है।
हम्म। जी।
फिर आगे चलिए आप, गया इंटरनेशनल जगह है।
हम्म।
गया का जो एयरपोर्ट है, मामूली किसी के दिक्कत के चलते आज उसका चौड़ लंबाईकरण नहीं हो रहा है।
हाँ। हम्म। नहीं हो रहा है, बिल्कुल।
और अगर वो हटा दिया जाए मामला तो एक किलोमीटर और हमारा एरोड्रम आगे बढ़ सकता है।
हम्म। बढ़ सकता।
और जब बढ़ेगा तो अंतर्राष्ट्रीय जहाज़ जो आज नहीं आती है, अंतर्राष्ट्रीय जहाज़ आने लगेगी, जिससे कि बिहार, बोधगया, नालंदा या राज यहाँ विष्णुपद सबकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी।
हम्म। हम्म।
तो ये मेरे दिमाग में भी बात है कि जैसे ही हमको मौका मिलेगा उसमें इस बात को हम कराएंगे।
हम्म। जी।
और इसके बाद हमारा गया में व्यापारियों का बड़ा मंडी है, ये बिहार का प्रमुख मंडियों में माना जाता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जानते हैं हमारे व्यापारी भाइयों का माल गाड़ी से जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मालवाहक विमान, जिसको कार्गो सेवा कहते हैं, अगर यहाँ उतरता होता तो बहुत लोगों को फ़ायदा होता।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज तक किसी ने इस बात के बारे में सोचा नहीं है, ये मेरे दिमाग में बात है।
काम नहीं किया। हम्म। हम्म।
और फिर जब बुद्ध सर्किट वहाँ बना, जैन सर्किट और जगह बना, रामायण सर्किट और जगह बना, तो बोध गया और विष्णुपथ में बोध गया और विष्णुपथ सर्किट क्यों नहीं बन सकता है?
हम्म। बिल्कुल।
वो बनाते तो आज हजारों हजार पर्यटन को हर तरह से सुविधा होती।
हम्म।
तो हमारे दिमाग में बात है कि हम इसको जौन सर्किट से होगा, भगवान विष्णु सर्किट का करके ही सही बोध गया और विष्णुपथ का हम उद्धार करने का प्रयास करते हैं।
बिल्कुल।
एक चीज़। दूसरी, बोध गया है, बोध गया अभी नगर पालिका बनी है, लेकिन सभ्यक विकास उसका नहीं हो रहा है, लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति नहीं हो रही है।
हाँ। हम्म।
इसलिए बोध गया को हम बोध गया प्राधिकार बनाना चाहते हैं।
हम्म।
जैसे आगरा है, मथुरा है, सब जगह पर प्राधिकार बनता है तो वहाँ सीनियर आईएएस आईपीएस अफसर बनते हैं, रहते हैं और विकास होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बोध गया को प्राधिकार बनाना मेरा एक कर्तव्य माना जाएगा और हम बनावेंगे ताकि बोध गया का विकास हो और जो बुद्ध भगवान के चलते लाखों लोग आते हैं, करोड़ों में आने लग जाएंगे।
हम्म।
तो ये सब हमारे दिमाग में बात है।
जी।
और रही बात गया में, तो गया में जैसे कह रहे हैं कि अब यातायात के चलते काफ़ी बात होती है, तो इसका बाईपास बनाने का प्रयास करेगा।
हम्म।
कहीं दो चार जगह ऐसा है, जैसे अभी यहाँ पर आए हैं और शिविर तक क्या है, ये चौराहा पर इतना जाम हो जाता है उसका कोई हिसाब नहीं, इसको फ्लाई ओवर बनाने की बात करेंगे।
हम्म।
तो इस तरह से हमारे दिमाग में दर्जनों इमेजिनेशन है, कितना हम आपको बतावें।
बिल्कुल।
हम इस विकास के लिए चाहते हैं कि गया का ये सब कारणों से विकास नहीं हुआ है और यहाँ का एमपी आज तक इन बातों पर चर्चा नहीं किया है।
हम्म। चर्चा नहीं की, बिल्कुल।
तो जीतन मांझी चूँकि बिहार का मुख्यमंत्री भी रहा है और यहाँ का पला बढ़ा है, राजनीति किया है, तो मौका मिलेगा तो ये सब काम को जरूर कराने का प्रयास करेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। देखिए मांझी जी, जैसा आपने भी कहा कि कुछ दिन मुख्यमंत्री बिहार के रह जाते और तो शायद विकास की कुछ अलग धारा गया में बहती। बिल्कुल सेम यही बात गया की वो आम पब्लिक भी बोल रही है जिनसे अभी-अभी हम मिलकर आए हैं। सवाल इसीलिए भी हम और कर रहे हैं गया के बारे में क्योंकि आज हम देखते हैं बहुत सारी ऐसी तस्वीर कि लाखों लोग जब अयोध्या जा रहे हैं, लाखों करोड़ों की संख्या में लोग बनारस जा रहे हैं, तो रोजगार भी हो रहा है, लाखों की कमाई हर घर में आ रही है। वो तस्वीर गया को अभी तक क्यों नहीं मिल पाई? किसको दोष देते हैं आप इसका?
हम दोष किसी का नहीं देते हैं।
हम्म।
सवाल है कि आज के ज़माना में बच्चा रोता नहीं तो माँ दूध नहीं पिलाती है। तो तो हाँ तो इसीलिए हमारे लोग किसी ने मांगा, इसीलिए हमने कहा कि भगवान बुद्ध और भगवान विष्णु के बीच में जो अगर सर्किट हम लोग बना देंगे तो पर्यटन के दृष्टिकोण से यहाँ हजारों हजार लोग आएगा और बीथो बांध बांध करके जो हम वहाँ तक पानी ले जाएंगे, जिसमें हजारों लोग नौकायान करेंगे।
मांगा नहीं किसी ने। हाँ। हाँ।
इसके चलते अब बिहार को छः महीना का बजट का खर्च हम देंगे, ये बात कर करके।
बिल्कुल। एक थोड़ा राजनीतिक सवाल भी लेते हैं आपसे। जैसा कि आप बिहार की राजनीति ज़्यादा करते रहे, अब आप केंद्र की तरफ देख रहे हैं, लेकिन चूंकि आप बिहार के नेता भी रहे, आप आप महागठबंधन के साथ भी कुछ वक्त रहे, जदयू के साथ भी आप रहे, पिछले दो चुनाव आपने जो लड़े, कहीं ना कहीं एक मोदी लहर में हम जब पब्लिक से बात करते हैं तो लोग ये कहते हैं कि मोदी लहर में जीतनराम मांझी का मैजिक काम नहीं किया, लेकिन अभी तो आप मोदी जी के साथ हैं, तो क्या ये जो साथ आपने अभी लिया है ये आगे तक जारी रहेगा या फिर आगे फिर आप कुछ और विचार करेंगे?
देखिए, बचपन से हम सिद्धांत पर चले हैं।
अच्छा।
अगर सिद्धांत पर नहीं चलते तो शायद आज इस कुर्सी पर नहीं आते।
जी।
अनबिलीवेबल बात आप कहिए कि एक बार जिसका माता पिता मजदूर हो, डेढ़ शेर मजदूरी कमाता था, वहाँ से राजनीतिक भूवास इसीलिए लिया कि आदमी कहा जाता है कि बड़, बड़ी भाग मानुष तन पावा।
हम्म। जी।
तो इस चीज़ को हमने सोचा कि भाई जब मनुष्य का तन मुझे मिला है तो हम इसको करेंगे, और इसके लिए राजनीति में पदार्पण किया और शुरू से बना लिया कि हमको सेवा करना है, और सेवा भाव से सारी बातें आज हो रही है।
जी। हम्म।
जहाँ तक एनडीए की बात है, हम नीतीश कुमार के आदमी रहे हैं और कसम खाए थे, राजनीति में कोई कसम नहीं होती है, लेकिन तो भी हम खाए थे कि हम नीतीश जी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे।
हम्म। जी।
क्यों?
हम्म।
कि गलत फहमी में ही सही हमको मुख्यमंत्री उन्होंने बनाया।
हम्म।
आज जेड प्लस की सुरक्षा इसी कारण से है। आज हम जितना सैर करते हैं, अगर गाड़ी का हमको डीजल खर्च करना होता तो मेरा पे कैटर नहीं करता, हमको चोर बनना पड़ता, कमीशन खोर बनना पड़ता, ताकि हम अपने गाड़ियों को चलावें।
हम्म। हम्म।
तो इस माने में नीतीश कुमार जी हमारे लिए बहुत काम किए हैं।
और सारी बात हो रही थी, लेकिन पता नहीं नीतीश कुमार जी को किसने समझा दिया कि जीतन मांझी की पार्टी को मर्ज करा लीजिए।
हाँ, ये हुआ था विवाद।
हाँ, मर्ज करा लीजिए।
जी।
तो हम तुरंत अपने एग्जीक्यूटिव की बैठक बुलाया, नेशनल काउंसिल की बैठक बुलाया, पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक बुलाया। तीन दिन के अंदर किसी ने नहीं कहा कि हम लोगों को मर्ज करना चाहिए।
बिल्कुल।
तब हम कन्वे कर दिया नीतीश कुमार जी को कि सर, हमारे कोई लोग नहीं चाहता है कि हम मर्ज करें, इसके लिए हम आपसे माफ़ी मांगते हैं। उन्होंने मेरे माफ़ी की बात नहीं मानी और कहा कि जब नहीं हमारे साथ आ सकते हैं तो आप बाहर जाइए।
बाहर जाइए।
तो बाहर हम मंत्री पद छोड़ दिया और उनसे हट गए और चले आए एनडीए में।
हम्म, बिल्कुल। हाँ।
तो एनडीए में हम ये कहना चाहते हैं, जो आपका प्रश्न है उसका जवाब है कि आदमी इज्जत के लिए लड़ता है, इज्जत के लिए मरता है। तो जैसे ही हम एनडीए में गए तो नरेंद्र भाई मोदी जी जितना हमको प्रतिष्ठा दिए उसका उदाहरण देना चाहते हैं कि एनडीए की बैठक हो रही थी, पचास साठ समूचे भी हिंदुस्तान के नेता लोग बैठे हुए थे, तो चौथा स्थान पर हमको उन्होंने बैठाया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हाँ जी। अच्छा।
फिर उनको आने की बात हुई, रिसीव करने की बात हुई, तो सिर्फ पांच आदमी सेलेक्टेड हुए, नड्डा साहब, जीतन मांझी, सुप्रिया पटेल और जोशी जी जो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं, सो यही थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे माला हम पहले उनको दिया, गुलदस्ता।
हम्म।
नड्डा साहब से नहीं उन्होंने पूछा, हमसे पूछा जीतन जी क्या हालचाल है? हमके बहुत अच्छा है सर, आपकी कृपा है।
क्या हाल?
फिर मीटिंग हुई, मीटिंग के बाद खाना का लंच का प्रबंध हुआ।
हम्म।
लंच में कई एक टेबल लगे हुए थे, लेकिन जो एक नंबर टेबल था जिसमें प्राइम मिनिस्टर बैठे थे, सुप्रिया पटेल बैठी थी, चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र बैठे हुए थे और मद्रास के कौन उपाध्याय जी हैं वो बैठे हुए थे और जीतन मांझी भी वहाँ था।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये प्रतिष्ठा कोई मामूली नहीं है। और फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी का पुण्यतिथि मनाया जा रहा था।
हाँ जी।
हम पांचवा छठा नंबर में बैठे हुए थे पहला रो में, लेकिन जब प्राइम मिनिस्टर आए बैठे तो कहीं मांझी जी आप भी माल्यार्पण कर दीजिए, वो तो सैकड़ों लोग बैठे हुए थे।
हाँ जी। हम्म।
तो ये जो बात है, ये प्रतिष्ठा है, मेरे लिए सबसे बड़ी अमूल्य धरोहर है।
हम्म। हम्म।
इसलिए जब हम, हम एनडीए में आए हैं तो एनडीए छोड़ने का कोई माने नहीं रहता है।
हम्म। हम्म।
आज बहुत लोग विस्पर कर रहे हैं कि जीतन मांझी को एक ही सीट मिला, फलना को फलना मिला, लेकिन इसमें हम, हम कहना चाहते हैं कि हमारी मांग नहीं थी कि हमको क्या दीजिएगा, हाँ, एकदम अनकंडीशनल समर्थन दिया था, तो जो मिला हम उसी में सेटिस्फाइड हैं।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हाँ। हम्म।
तो कहने का मतलब कि इतना बड़ा प्रतिष्ठा, और जो प्रतिष्ठा में बिन मांगे मोती मिले और मांगे मिले न भीख, तो ये बिना मांगे अगर मोती मिल गई तो इससे बढ़ के और क्या हो सकता है।
हम्म। मिलेगा ठीक, बिल्कुल सही कहावत है। क्या हो सकता है?
इसलिए हम एनडीए में नरेंद्र मोदी जी के, अमित शाह जी के, नड्डा साहब के हम कायल हैं।
हम्म।
और जब तक जनता का चीज़ जिसको हम करना चाहते हैं, हो सकता है मतभेद को हो, जो गया के बारे में इतनी बातें कहें हम लड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
अगर हम समझते हैं कि सौ में पंचानवे प्रतिशत ये सारी बातें मिलेगी हमको, चूँकि इंडिया राइजिंग का एक चल रहा था ये कन्वेंशन, आप लोग जानते हैं, पत्रकार हैं, हम थर्ड रो में बैठे हुए थे और वहाँ प्राइम मिनिस्टर भाषण देने लगे तो कहें कि देखिए कुकुट बांध बिहार और झारखंड का है, चौरासी करोड़ में हुआ था, ये लोग बाईस तेईस साल नहीं किए, अटल बिहारी वाजपेयी उसको शिलान्यास किए थे, अब उसको हम तीन सौ करोड़ में करने जा रहे हैं, देखिए मांझी जी बैठे हुए हैं उनके राज में करने।
मिलेगी, हाँ। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
सब कोई देखने लगा कि कौन उर्दू जीतन मांझी है भाई, किसी का नाम नहीं लिए और जीतन मांझी का नाम लिए। तो इतना प्यार, इतना प्रतिष्ठा जब देते हैं जो आदमी, तो प्रतिष्ठा के लिए न मरता है बस।
हम्म। बिल्कुल। तो ये मान लिया जाए कि जीतनराम मांझी जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और नरेंद्र मोदी जो देश के प्रधानमंत्री हैं, आपके बीच में एक राजनीति से हटकर भी एक दोस्ताना व्यवहार शुरू हो चुका है और वही मजबूती आप दिखा रहे हैं, जता रहे हैं कि ये राजनीति से बाहर भी रहेगी।
नहीं, ये तो बात गलत होती है।
हम्म।
जिस समय हम कह रहे हैं कि बोले थे कि देखिए जीतन मांझी बैठे हुए हैं, उस समय तो हम महागठबंधन में थे।
हम्म। हम्म। अच्छा, यानी विपक्ष में होकर भी इतना सम्मान।
वो कर भी जीतन मांझी के बारे में वो बोलते हैं, और जब कभी भी मौका मिला हम बात करने के लिए तो मंत्री और राजमंत्री राज्यपाल खड़ा रहता है और जीतन मांझी को वहाँ एंट्रेंस मिलता है।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। तो जीतनराम मांझी को जो सम्मान केंद्र में मिल रहा है, गया के लोगों को वो सम्मान, धर्म की नगरी को वो सम्मान दिलाने के लिए आप आगे तत्पर रहेंगे।
देखिए, हम बचपन से, जैसे मैंने कहा, हम आश्वासन नहीं देते हैं और हम यही कहते हैं कि I will try my best to do things.
हम्म।
तो जितने बातें दिमाग में बात आई है, I will try, let us hope, भगवान विष्णु का आशीर्वाद होगा, बुद्ध भगवान का आशीर्वाद होगा तो वो भी काम हो जाएगा।
try. हाँ। तो बिल्कुल बिल्कुल हो जाएगा। एक बस अंतिम सवाल आपसे लेंगे। देखिए, इस वक्त जब एनडीए की सीटों की बंटवारे की चर्चा हो रही थी तो बड़ी सुगबुगाहट थी कि किसको क्या मिलेगा, सबको मिल गया है, सबको पता भी है, लेकिन पशुपति कुमार पारस केंद्र में मंत्री रहे, इस्तीफा दे दिया क्योंकि उनको कोई सीट नहीं दी गई। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अगर पारस इस्तीफा देने के बाद महागठबंधन के साथ हाथ मिलाते, क्या एनडीए को नुकसान हो सकता है?
देखिए, ये सवाल और कहा गया है, हमने यही कहा है कि भारत सरकार में मंत्री वो रहे हैं और कहा करते थे कि सीट मिले या न मिले, हम एनडीए के सिपाही हैं, तो पारा जी कहते थे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम पारस जी कहते थे। हम्म।
तो सिपाही का काम होता है कमांडर जो आदेश देता है उसको पालन करना।
फॉलो करो।
लेकिन जब ऊपर वाले लोग आदेश दिया कि आपको चुनाव नहीं लड़ना है, तो उनको अगर सच्चा सिपाही थे तो उनको अवॉइड वाई करना चाहिए था, ओबे करना चाहिए था, और नहीं तो उसके बाद इस्तीफा दिए और दूसरे पार्टी में जाने की बात कहते हैं, तो कहने का मतलब कि मन में उनका छल था, जिसका परिणाम है कि वो बाहर चले आए हैं।
हम्म। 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 छल था। हम्म।
और बाहर आके क्या करते हैं क्या न करेंगे, हम समझते हैं कि इसमें हमको कहने की ज़रूरत नहीं, लेकिन इतना ज़रूर कह सकते हैं नरेंद्र भाई मोदी जी की टॉरिंग पर्सनालिटी, उनका सारा काम और जो समीकरण है, हमारा नरेंद्र भाई मोदी जी भारत में 400 से ज़्यादा सीट जीतेंगे और बिहार का 400 400 सीट जीतेंगे, पक्की बात है एकदम।
हम्म। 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 जीतेंगे, पक्की बात है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बातचीत करने के लिए। उम्मीद करते हैं कि जो तमाम बातें जीतनराम मांझी जी ने हमारे माध्यम से आप तक रखी, आप उनसे कन्विंस होंगे। अगर नहीं कन्विंस है, आपको लगता है कि मांझी जी जो बोल रहे हैं उसमें कुछ कमी रह गई है, तो कमेंट बॉक्स खुला है, अपना ओपिनियन, अपनी राय खुलकर रखिए। फिर कभी मौका मिलेगा तो आपके सवाल ज़रूर इन तक लेकर हम आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नमस्कार।